आज के एपिसोड की जो हमारी पहली दो अपडेट है, वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। अब देखो, लिवरपूल के जो स्टार प्लेयर है लुइस डियास, उनकी फैमिली को किडनैप कर लिया गया था, ये खबर हम सबको पता है अट्ठाईस अक्टूबर को। लेकिन ये भी पता है कि 28 अक्टूबर को उनकी मम्मी को यहाँ पर रेस्क्यू कर लिया गया था, माता जी को यहाँ पर इसलिए रेस्क्यू कर पाए थे क्योंकि समय रहते पुलिस वहाँ पर घेराबंदी करने में सक्सेसफुल रही थी। ऐसे में चोर चक्के जो भी थे किडनैपर्स, उनके पास बचने का रास्ता बस यही था कि वो वहाँ पर माता जी को छोड़ दे, लेकिन वो पिताजी को अपने साथ ले गए। अब यहाँ पर हिसाब यह है कि और इस पूरे मामले ने कितना तूल पकड़ लिया, इस चीज़ से आप अंदाजा ऐसे ही लगा सकते हो कि पच्चीस सौ से यहाँ पर लगभग उतने पुलिस पर्सनल्स यहाँ पर इस केस पे लगे हुए हैं। घेराबंदी हो रही है, नाकाबंदी हो रही है, सर्च बताया जा रहा है, इन्वेस्टिगेटर्स की फायदा हो रहा है, लैंड और एयर यहाँ पर सपोर्ट लिया जा रहा है, किस तरीके से यहाँ पर कैसे भी करके पता लगाया जाए। अब यहाँ पर गवर्नमेंट के डेलीगेशन ने यहाँ पर पहली चीज़ तो ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि वहां की जो एक हट बीच में बात कर, बीच में बोल रहा है, वहां पर जो आ, इस समय कह सकते हो कि रिबेल है, रिबेल्स जो है जिसका नाम I think people liberation army है, पीएल ऐसी कुछ है नाम, उन्होंने यहाँ पर उनकी किसी यूनिट ने यहाँ पर ये काम किया है। इंटरेस्टिंगली ट्विटर पर जब मैं पढ़ रहा था इसके बारे में तो उन्होंने यहाँ पर ये भी बताया कि उनके खुद के नहीं पता कि उनकी यूनिट ने ये काम कर दिया है, लेकिन मामला अब यहाँ से काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ सकता है क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कोलंबिया में अब काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट भी देखने को मिल रहा है कि जल्दी से जल्दी यहाँ पर गवर्नमेंट एजेंसीज इस चीज़ को ठीक कर सके। अभी के लिए काफ़ी लोग कह रहे हैं कि उनके फादर को यहाँ पर वेनेजुएला लेके जाए, लेकिन काफ़ी रिपोर्ट्स हैं कि अभी भी वो अपनी नेटिव कंट्री में है और इसी एरिया में है। बताया गया, मैं पढ़ रहा था थोड़ा सा पॉलिटिक्स के बारे में कि भाई वो जो एरिया है पूरा बॉर्डर वाला एरिया है जहाँ पर लुइस डियास की फैमिली रहती है, वहाँ पर ऐसा ड्रामा चलता रहता है और इसीलिए वहाँ पर सेफ्टी के कंसर्न्स काफ़ी ज़्यादा है। खैर सेफ्टी कंसर्न्स की बात आती है, अब बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ पर कॉनमेबॉल की टीम की। अब देखो यहाँ पर boca juniors और फ्लेमेंगो fliumenese का मैच है रियो दी जेनेरियो में, और यहाँ पर आप देखो कि मतलब सबसे पहले मैं रॉयटर्स की खबर बताता हूँ। रॉयटर्स ने अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में ये चीज़ आर्टिकुलेट करके बताया है कि भैया देखो दोनों ही फैन बेसिस के बीच में क्लैश हुआ है। क्लैश इस चीज़ पे हुआ है कि कॉनमेबॉल को एक ऑफिशियल नोटिस डालना पड़ा और यहाँ पर पुलिस को एक तरीके से छोटा सा लाठी चार्ज भी करना पड़ा बीच पर, जहां सब बिकिनी में नंगे पिछवाड़े लेके घूमते हैं वहां पर लाठी चार्ज करा और तेज लगी होगी लाठी। लेकिन असल में बात यह है कि जब हम बाकी रिपोर्ट्स की बात करें तो वहां पर बताया जाता है कि जो अटैक था वो एक्चुअली में प्लान्ड था और ये टू वे नहीं बल्कि एक तरफा अटैक था। असल में बताया जाता है कि क्योंकि रियो दी जेनेरियो एक्चुअली में ब्राजीलियन क्लब का होम है और यहाँ पर boca juniors के लगभग बीस हजार लोग हैं। ऐसे बताया गया कि बीस हजार में जो फैमिली वगैरह है, फैंस है, फैमिलीज है, प्लेयर्स है, सबकी सेफ्टी को दांव पे लगा के गेम करवाया जा रहा है, जबकि यहाँ पर रियो कोई न्यूट्रल वेन्यू नहीं है। ऐसे में बताया गया कि जो उधर के ब्राजीलियन क्लब के फैंस थे उन्होंने प्लान किया और ऑर्गेनाइज किया अटैक। काफ़ी सारी वीडियो सर्कुलेट हो रही है ट्विटर पे। अब देखो मैं यहाँ पर किसी भी फैन बेसिस को या फिर किसी भी पर्टिकुलर क्लब को टारगेट नहीं कर रहा, लेकिन मेरे को यहाँ पर लगता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन का काम है उनका भाई, उनकी ड्यूटी है करप्शन के अलावा एक दो ही काम तो देते हैं। ये काम अगर वो ढंग से नहीं कर सकते, जहाँ पर फैंस प्लेयर्स और उनकी फैमिलीज़ को अगर आप सेफ्टी प्रोवाइड नहीं कर सकते तो आप क्या कर सकते हो? और अगर ऐसे तरीके के अटैक होने लगे, जो कि सही बात बताऊँ तो हर जगह ही होते हैं और हर जगह इसकी निंदा करनी चाहिए तो बहुत बुरी दिक्कत है। अभी की बात यहाँ पर यह है कि भाई ऐसा बताया जा रहा है कि पुलिस वो काम कर ही नहीं रही जो कि कॉनमेबॉल उनको कह रहा है करने के लिए कि भाई आप यहाँ पर सेफ्टी का थोड़ा देखो। ऐसा बताया जा रहा है कि पुलिस यहाँ पर पूरी तरीके से मिल रखी है और तोड़ने दे रही है fliumenese वालों को कि boca juniors की बिल्कुल ही धी पीट दो, गांड मराओ, छोले खाओ, ऐसा वाला काम चल रहा है। मैच पोस्टपोन हो सकता है या फिर कैंसिल भी हो सकता है, देखना पड़ेगा। अभी के लिए नहीं हुआ। खैर, इसी के साथ बात करते हैं अपनी ब्लॉकबस्टर अपडेट की, वो आती है यहाँ पर zidane को लेके। मतलब तुम्हें मतलब सोचा था erik ten hag के पहली बार erik ten hag के टेन्योर में ऐसा हुआ है कि ऑल्टरनेटिव मैनेजर्स की लिस्ट निकाल ली गई है। देखो ये बहुत बड़ी चीज है और एक ऑल्टरनेटिव मैनेजर्स की लिस्ट निकालने अपने आप में संकेत देता है कि भैया टाइम तो उल्टा चल रहा है या फिर टाइम तो बहुत कम बचा है erik ten hag पे। टाइम स्पोर्ट की अगर हम बात करें, उन्होंने एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी निकाली है जिस चीज़ से पूरा तमाशा भी उठा है कि भाई यहाँ पर erik ten hag की जॉब अब बहुत ज़्यादा खतरे में है। erik ten hag को सैक कर दिया गया नहीं, लेकिन क्या erik ten hag की जॉब खतरे में है? यस। अब erik ten hag बाहर है तो कितना बाहर है, और अगर अंदर है तो कौन अंदर है और कितना अंदर है। अब देखो अगर erik ten hag की कहानी की बात करें तो मामला उठ रहा ही है कि erik ten hag के अगेंस्ट मीडिया ने चला दिया भाई अपनी खबर। और यूनाइटेड की केस की बात करें या फिर बाकी केस की बात करें तो ऐसा ही होता है हमेशा से, जब भी कोई मैनेजर के you know पिछवाड़े पे धी पीटनी होती है तो वो यही करते हैं कि एक ऑल्टरनेटिव मैनेजर की लिस्ट निकल जाती है, उसके बाद यहाँ पर एक फैन परसेप्शन भी बन जाता है और उसके बाद यहाँ पर ड्रेसिंग रूम से भी कोई तो चाहिए जो ड्रेसिंग रूम से यहाँ पर मुद्दा उठाएगा वो भी मिल जाता है। इस केस में तीनों हो चुका, फैंस ने यहाँ पर परसेप्शन भी दिखा दिया, ओल्ड ट्रैफर्ड में बू भी कर दिया, यहाँ पर ऑल्टरनेटिव के नाम पे अमोरिम और यहाँ पर zidane के नाम भी दे दिया, और उसके बाद यहाँ पर ड्रेसिंग रूम से लीक तो आ ही जाते हैं कि बहुत सारे सीनियर प्लेयर्स यहाँ पर erik ten hag की टैक्टिक्स को क्लेम नहीं करते, उससे नहीं खेल सकते और यहाँ पर बिलीव नहीं करते। किसमें बिलीव करते हो? 2017 में जोसे मोरिन्हो को भी नहीं करते थे, फिर ओले गुनर सोल्शायर में भी नहीं करते, राल्फ रांगनिक में भी नहीं करते थे, और अब तुम यहाँ पर erik ten hag की टैक्टिक्स तो कौन ला के दे? पेप गार्डियोला ला के दे दे, है कौन ला के दे दे? बियाल्सा ला के दे दे तुम्हें? मेरे को समझ में नहीं आता कि यूनाइटेड के प्लेयर्स को तो बोलने भी कौन दे रहा है। भाई तुम तब बोलो जब तुम्हारा यहाँ पर ऑन द पिच परफॉर्मेंस ताबड़तोड़ हो और कहा कि भाई ठीक है, लाइक सब बढ़िया खेल रहे हैं, लेकिन ये बंदा ये बंदा खेल रहा है। हैनिबल मजबूरी की बात करें, लाइक एग्रेशन दिख रहा है, उसको पता है कि उखाड़ा झाट भी नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं दिखता है कि उसको पता है कि जर्सी की क्या वैल्यू है। वो जर्सी की वैल्यू मतलब इट्स गुड, लाइक वो वाली चीज होनी चाहिए। गुंडोगन वाला हरकत था ना, सोचो तुम सोचो गुंडोगन एक बाहर का प्लेयर मैनचेस्टर सिटी से barcelona में आया हुआ भी एक साल भी नहीं हुआ, पहला एल क्लासिको खेला, हार गया और उसके बाद बार्सिलोना के ड्रेसिंग रूम में गया, उन ड्रेस, उस बार्सिलोना के ड्रेसिंग रूम में गया जहां पर सबको बहुत ज्यादा सिक्योर रखा जाता है, मतलब कह नहीं सकते इनको कुछ नहीं, जैसे गावी हो गया, पेड्री हो गया, इन सबको ऐसे कह नहीं सकते। वो गया अंदर कह के आ गया कि तुम एल क्लासिको आ रहे हो, गुस्सा तो दिखाओ तुम, तुम गुस्सा ही नहीं दिखा पा रहे। और इस चीज पे काफी लोगों को लगा गया गुंडोगन, लेकिन भाई फैंस का परसेप्शन बहुत बढ़िया है। लोगों ने कहा कि भाई इसीलिए तो गुंडोगन को लाए, इसीलिए तो ट्रेबल विनर को लेके आए कि इन्हें बताओ भाई कि एल क्लासिको में हारना क्या होता है, इन्हें बताओ कि भाई इस बार्सिलोना की जर्सी का पहनने का मतलब क्या होता है। यूनाइटेड में कोई नहीं है, यूनाइटेड में सेम है, गांड मराओ छोले खाओ, सिस्टम सिंपल है। राशफोर्ड का बर्थडे आ गया, उसके बाद यहाँ पर एरन वन मिसाका का बर्थडे आ जाएगा, एरिक टेन हैग की स्वागत हो जाएगी, इसका हनीमून हो जाएगा, इसका वो हो जाएगा, ऐसा काम हो जाएगा, ऐसे करते करते नया सीजन हो जाएगा, खत्म, टकले के टपली मार के बाहर निकाल देंगे। पॉइंट Zidane पे आते हैं, क्या नया मैनेजर आ सकता है, क्या Zidane आ सकता है? देखो I think नहीं। <laughs> क्लियर है, मैं क्यों घुमा फिरा के तुमको बताऊंगा, आंसर is clear नहीं। उसके पीछे तीन चीजें। पहली चीज, आ, जो क्लब का कल्चर है वो इस समय उसकी धिपटी हुई है, क्योंकि क्लब कल्चर में विनिंग मेंटालिटी नहीं है, क्लब कल्चर में कलेक्टिव यूनिट नहीं है। एरिक टेन हैग के अंडर जो चीज रीस्टार्ट होती हुई दिख रही थी, कहीं ना कहीं वही फिर से ढहती हुई दिख रही है। वही चीज sir Alex Ferguson, post sir Alex Ferguson era के बाद वही चीज हो रही है। कोई यहाँ पर एक तरफा सॉल्यूशन की तरफ नहीं सोच रहा, कहीं ना कहीं सबके सब ब्लेम एक दूसरे की तरफ कर रहे हैं। और मैं ten hag को बचा नहीं रहा, बिल्कुल भी मैं ten hag को बचा नहीं रहा, ten hag पे तो बहुत सबसे ज्यादा ब्लेम है। लेकिन मेरा बस इतना सा मानना है कि ten hag को सैक करके कौन सी चीज ठीक कर दोगे? ठीक है, ten hag को आज सैक कर देते, किसको लेके आओगे? ग्राहम पॉटर को लेके आओगे, किसको ले, रूडी गार्सिया को लेके आओगे? Zidane तो नहीं आएगा, Zidane का तो मतलब नहीं है। उसके भी और दूसरे क्लब कल्चर के अलावा ओनर्स, Zidane ने पेरेस को मना करा था काम करने से, ये ग्लेजर्स हैं, मोह देगा वो उसके। और उसकी दूसरी चीज ये है कि Zidane मिड सीजन क्यों लेगा कोई क्लब को? और मेरे को तो समझ में नहीं आता कि यहाँ पर एरिक टेन हैग को भी मिड सीजन सैक करने का मतलब पंद्रह मिलियन पे है, पंद्रह मिलियन चार्जेस लगते हैं। ग्लेजर ग्लेजर चार दिन खाना नहीं खाएंगे उस पंद्रह मिलियन अगर उनको चले गए तो। ऐसे में यहाँ पर मेरे को लगता है कि ये चीज एक बहुत लाइक सोची समझी है। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल ही हटी हुई है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है कि एरिक टेन हैग पे कोई जॉब का खतरा नहीं है। एरिक टेन हैग के जॉब पे खतरा है, स्पोर्टिंग के मैनेजर पे ज्यादा फोकस रखता है रादर देन Zidane. Zidane नहीं आएगा, उसके पास जाएंगे, करेंगे जो करेंगे, लेकिन Zidane पूरी तरीके से मना कर देगा that he is not interested. खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी लियोनेल messi की। तो भैया देखो, messi और laporta के बीच में जो भी गले विले हुआ है, जो भी पुई पुई हुआ है, उसके बाद काफी सारी अपडेट आने लगी कि भाई क्या यहाँ पर हो सकता है क्या नहीं। उसके ऊपर से जब लियोनेल messi ने अपनी बैलन डोर की सेरेमनी में स्पीच में उसने बोला भी कि वो बार्सिलोना फैंस को एक अच्छी तरीके से गुड बाय देना चाहता है, तो यहाँ पर काफी ज्यादा हुआ, सब अच्छा अच्छा चल रहा था, सब स्वीट स्पॉट जी स्पॉट चल रहा था। लेकिन उसी के बाद एकदम से जब लियोनेल messi ने इंस्टाग्राम पे लिख दिया कि भाई यहाँ पर जो वो जेरार्ड रोमेरो ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, सब फेक है और एक बार फिर से तो झूठ बोल रहा है। उसके बाद एक बार फिर से यहाँ पर स्पेनिश मीडिया की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर एक जर्नलिस्ट ने ये क्लेम किया है कि laporta और messi के बीच में जो रिलेशन है वो अभी भी काफी ज्यादा खराब है, बद से बदतर नहीं है लेकिन बद से बेहतर भी नहीं है। उन्होंने कहा कि जो रिलेशन है वो वही है, स्टक्ड है।
यस, यहाँ पर लियोनेल messi को कैंप नू के अनवील पे लाने का बहुत बड़ा प्लान है और बार्सिलोना इसको काफी अच्छे स्टेज पे करना चाहती है, काफी बड़े लेवल पे करना चाहती है और इस चीज में messi का पूरा सपोर्ट भी है। ना ही सिर्फ messi का बल्कि इंटर मियामी का भी सपोर्ट है। लेकिन अभी के लिए लियोनेल messi laporta से बात करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। साथ ही मतलब रिलेशन तो बहुत दूर की बात है, तो रिलेशन से कहीं ना कहीं काफी ज्यादा फार वो अपने आप को देखता है और उसके पीछे रीजन तुम सबको पता है कि बिट्रेयल यहाँ पर laporta ने करा था और laporta चाहकर भी इसका कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि laporta कितना ही पीआर घुमा ले, कितनी एडवर्टाइजिंग कर ले, कितना ही यहाँ पर मार्केट कर ले, कुछ भी कर ले, लेकिन वो messi के पीआर को या फिर messi के जो पूरा इन्फ्लुएंस है over Camp Nou, over Barcelona fan base, उसको वो नहीं हटा सकता, उसको वो ओवर पावर नहीं कर सकता। जैसे एक टाइम जब 2018 में रोनाल्डो और पेरेस की लड़ाई हुई थी तो मेरे पेरेस ने बहुत कोशिश करी थी कि वो पीआर से रोनाल्डो की पूरी लेगेसी को या फिर उसको ओवर टॉपल कर दे, वो चीज़ यहाँ पर नहीं हो पाई। इवन दो यहाँ पर मोड्रिच ने बैलन डोर जीत लिया था, उसमें भी काफी कहा सुनी हो गई थी, लेकिन फिर भी यहाँ पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो की जो मैड्रिड वाली लेगेसी थी और मैड्रिड फैन बेस पे जो उसका इन्फ्लुएंस था उसको वो बिल्कुल भी टॉपल नहीं कर पाया था। ये इसके अखबारों में है भाई, तुम पढ़ सकते हो इस चीज को सही में। खैर इसी के साथ अगर बात करें अपनी अगली अपडेट की तो आती है वो यहाँ पर सर्जियो रामोस से। देखो भैया, सर्जियो रामोस की अभी की जो परफॉर्मेंस आ रही है वो ताबड़तोड़ आ रही है। अब वो लीग वन में अच्छी आ रही थी, उसके बाद उन्होंने ब्रेक लिया, लेकिन सैंतीस साल के अगर हम एल कैपितानो की बात करें, जब वो स्पेनिश उसमें ही आ गए, टेरिटरी में आ गए, तो सविया के साथ उन्होंने जो गेम खेला जा रहा है स्टैंड आउट परफॉर्मेंस उनकी आ रही है। ऐसे में यहाँ पर स्पेन के जो नए मैनेजर है उनके ऊपर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि भाई क्या स्पेन में लेके आना है यूरो 2024 के लिए और यहाँ पर वर्ल्ड कप के लिए पोटेंशियली। अब देखो वर्ल्ड कप तो बहुत दूर की बात होगी, लेकिन अगर यूरो 2024 की बात करें तो उन्होंने इसके लिए भी मना कर दिया है। उन्होंने कहा कि देखो सर्जियो रामोस के किसी भी काम और किसी भी एफर्ट को मैं नीचे नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपना भरोसा बाकी सारे प्लेयर्स पे ऑलरेडी जता चुका हूं और मैं वहीं पर ही रखना ज्यादा प्रेफर करता हूं। तो सर्जियो रामोस का स्पेन का पत्ता तो कट गया। इसी के साथ अगर नेमार की बात करें तो भैया नेमार का कल सर्जरी हो गया और वो सक्सेसफुली हो गया। अब डॉक्टर ने जिन्होंने यहाँ पर सर्जरी करी है उन्होंने अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में टाइम ऑफ रिकवरी यहाँ पर नहीं दिया, लेकिन काफी लोग ये बता रहे हैं कि ये टाइम ऑफ रिकवरी है वो कोपा अमेरिका 2024 से जस्ट पहले हो जाएगी, यानी कि ब्राजील के साथ वो अपना कैंपेन रिज्यूम कर सकते हैं अगर भाई फिर से इंजर्ड ना हो जाए तो। उससे बात कर रहा था मैं। खैर इसी के साथ अगर बात करें एक और अपडेट की तो आती है यहाँ पर जोशुआ kimmich से। तो मैं देखो यहाँ पर अगर अब जर्मन स्पोर्ट की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर ये अपडेट दिया है कि अभी के तौर पे जोशुआ kimmich अपना कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं करते हुए दिख रहे हैं bayern म्यूनिख के साथ। अब देखो bayern पे काफी जो उनके जो स्पोर्टिंग डायरेक्टर है, डायरेक्टर फुटबॉल है, उनके पास एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी की तीन प्लेयर लेरॉय साने और यहाँ पर जोशुआ kimmich और अल्फोंसो डेविस, तीनों का प्लेयर, तीनों प्लेयर्स का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 2025 तक है। ऐसे में यहाँ पर जोशुआ kimmich तो कैप्टन भी है, तो उनके पास एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उनको टाई डाउन करना एक काफी बड़ा काम है। लेकिन जोशुआ kimmich के दो तीन कंडीशंस थे वो यहाँ पर नहीं मीट होते हुए दिख रहे। सबसे पहले तो यह है कि उनका जो लाइक आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है टुकल के साथ वो काफी बड़ा है।
अब मेरे को याद है टुकल ने जब एक कहा था कि भाई जोशुआ kimmich नंबर सिक्स नहीं खेल सकता, फिर अगले ही इंटरव्यू में जोशुआ kimmich ने कह दिया कि मैं तो नंबर सिक्स ही खेल सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पर काफी पॉडकास्ट पे काफी इंटरव्यूज में जोशुआ kimmich कहते हुए दिखे कि मैं नंबर सिक्स खेल सकता हूँ, मैं खेल सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं। और टुकल इसी चीज को बार बार मना करते हुए आ रहे हैं। और यही एक रीजन है कि यहाँ पर जोशुआ kimmich ये भी चाहते थे कि भाई जिस तरीके पर्सनल हम लेके आ रहे हैं, जिस तरीके की यहाँ पर स्क्वाड डेवलपमेंट हो रही है, वो भी देखने वाली बात है कि जोशुआ kimmich अपना यहाँ पर फ्यूचर कहाँ देखते हैं। और bayern इस समय मैच में है। bayern के अगर हम रिक्रूटमेंट की बात करें तो हैरी केन में यस छह बॉल पे छह छक्के हैं, लेकिन उसके बाद जितने भी सारे ओवर हैं उसमें वो यहाँ पर मेडन ही गए हैं। साथ ही यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि जोशुआ kimmich को पता है कि उसका लास्ट चांस होगा किसी भी बड़े क्लब में जाने का, चाहे वो मैनचेस्टर सिटी हो एंड मोर सो चाहे वो barcelona हो। इन दोनों क्लब्स के अलावा भी बहुत सारे क्लब्स आ ही जाएंगे। यूनाइटेड ना आए तो ज़्यादा बेटर है।
I couldn't find that in your Apple Music library. You can ask me to play a radio station or ask for your music in a different app.
बहन का कुत्ता काटो।